ओम शांति। हम सजनियों के साजन, गुरुओं के गुरु, जानी जाननहार, सदगति दाता शिव बाबा हमें रावण की सभी पुरानी बातें विस्मृत करा के नई दुनिया के नज़ारे ज्ञान के माध्यम से दिखाते हैं और हमें उसी दुनिया में चलने लायक भी बना रहे हैं। तो आज 3 जुलाई 2021 के महावाक्यों में हमने ऐसी ही कुछ बातें सुनी जिन्हें हम रिवाइज करते हैं। हम बच्चे कौन सी बातें जानते हैं? ड्रामा के राज को प्रलय तो होती नहीं, घर जाने का हमको रास्ता मिला है। सारी दुनिया की हिस्ट्री ज्योग्राफी को, अपने बीते हुए चौरासी जन्मों की हिस्ट्री को, अपने घर जाकर फिर राजधानी में आएंगे। शांति धाम में शांत रहते हैं, सुख धाम में सुख है। कन्या कुमारी, अधर कुमारी, ये हम ही बनते हैं। हम स्थापना कर रहे हैं, राजयोग से श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बना रहे हैं। हमारे मम्मा बाबा इस समय ब्रह्मा सरस्वती हैं, दूसरे जन्म में लक्ष्मी नारायण बनेंगे। ये तो है ही दुख धाम। हम ऐसे सुख में जाते हैं जहाँ 21 जन्म कोई प्रकार का दुख नहीं रहेगा। शांति धाम की जगह अलग, सुख धाम की जगह अलग है। हम आत्माओं ने जास्ती भक्ति की है, ज़रूर ज्ञान में भी हम तीखे जाएंगे, तब इन लक्ष्मी नारायण जैसा ऊंच पद पाएंगे। ऐसा कौन सा ज्ञान या प्राप्तियां हैं जो केवल हम बच्चों को है, इन दुनिया वालों को नहीं? हमारे जैसा सुख और कोई को हो ना सके। उस माशूक का किसी को पूरा पता नहीं है। इस दुनिया से उस दुनिया में जा नहीं सकते। धन खर्च करें फिर भी स्वर्ग में जो सुख है वो मिल ना सके। देही अभिमानी इस समय हम बच्चों के सिवाय कोई भी नहीं। मनुष्य तो बिल्कुल ही घोर अंधियारे में है। अब हमको रोशनी मिली है। कितने भी यज्ञ तप आदि करते, माथा फोड़ते रहते हैं, सदगति को पा नहीं सकते। किसको हेल्थ होगी तो वेल्थ नहीं होगी, किसको वेल्थ होगी तो हेल्थ नहीं होगी। दुनिया के मनुष्य भल अपने को आत्मा भी समझे, परंतु परमात्मा का परिचय नहीं। हम बच्चों को धारणा क्या करनी है? कर्मयोगी बनना है, देही अभिमानी ज़रूर बनना है, इस सृष्टि चक्र को बुद्धि में रखना है, ज्ञान और योग पर पूरा पूरा अटेंशन देना है, कर्म करते हुए भी अपने माशूक को याद रखना है, सुनने समय बहुत शांत एकाग्रचित होकर बैठना है, गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान बनना है, बाप ने जो घर का रास्ता बताया है वह सबको बताना है।
बाबा की याद में रहकर भोजन भी अपने हाथों से बनाना है। स्वदर्शन चक्रधारी बनने के साथ साथ ज्ञान शंख भी बजाना है। आज की मुरली के अनुसार शिव बाबा के टाइटल्स कौन से हैं? सतगुरु, निराकार, सदगति दाता, सर्वशक्तिमान, जानी जाननहार, सुख शांति करता, सजनियों का साजन, गुरुओं का सदगति दाता, दुख से मुक्ति दिलाने वाले। बाबा को याद करने से हमें क्या फ़ायदे होंगे? याद में मज़ा है, कल्याण होगा, एवर हेल्दी बनेंगे, विकर्म विनाश होंगे, कमाई बहुत ज़बरदस्त है, विश्व की बादशाही मिलती है, याद में रहने से चीज़ भी अच्छी बनेगी। बाबा हम बच्चों से क्या कहते हैं? मैं सर्व की सदगति करता हूँ, गति के बाद सदगति होती है। अपने को आत्मा समझना है। हे आत्माएं जागो, तुमको अब ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है। मैं तुम्हारा बाप भी हूँ, साजन भी हूँ, गुरुओं का गुरु भी हूँ, सुप्रीम टीचर हूँ। तुमको कोई तकलीफ नहीं देते हैं, सिर्फ बाप को और वर्से को याद करना है। बाबा ने हम बच्चों को क्या समझाया है? मुझे याद करो, हर एक आत्मा को वापस जाना है। आत्मा ही सतो प्रधान, सतो रजो तमो बनती है। बाप से वर्षा लिया जाता है, पवित्रता सुख शांति का। कोई कोई का बहुत थोड़ा पार्ट है, आए और गए, मच्छरों मुआफिक जन्मे और मरे, ऐसे बाप से वर्षा नहीं लेते हैं। श्रेष्ठ आत्मा बनने के लिए शिक्षाएं कौन सी दी बाबा ने? एक बाप दूसरा ना कोई, ये पाठ निरंतर याद हो। सेकंड में सब विस्तार समाप्त हो, एक रस स्थिति रहे। अनेक पॉइंट्स हैं, लेकिन पॉइंट होते हुए पॉइंट रूप में रहे। ये थी आज की मुरली की विशेष बातें। हम सारा दिन ज्ञान और योग पर अटेंशन दें। स्वदर्शन चक्रधारी बनने के साथ साथ बाबा ने जो कहा कि खाना यानी भोजन अपने हाथों से बाबा की याद में बनाना है, इस पर भी हमारा विशेष अटेंशन हो। हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की मुरली से कौन सी बात अच्छी लगी जिसे आप धारणा में लाएंगे। ओम शांति।